नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है visionlok में। I welcome you in visionlok. आज हमारा नया टॉपिक है law of sets. तो सेट्स के अलग अलग लॉ या फिर हम इस चीज़ को बोल सकते हैं algebra, algebra of set को हम algebra of set भी बोल सकते हैं। तो algebra of set या law of set देखने वाले हैं हम कि जो समुच्चय सिद्धांत है उसमें क्या-क्या नियम होते हैं, क्या-क्या नियम जो एप्लीकेबल होते हैं, उनके अलग-अलग बेस से अलग-अलग रूल देखेंगे हम। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा रूल आता है that is a idempotent law. जैसे हम बोलते हैं आइडेम्पोटेंट लॉ, इसका मतलब एक हिंदी में इसको बोलते हैं निष्क्रिय, निष्क्रिय, निष्क्रिय नियम। अब निष्क्रिय इसका मतलब, इसका मतलब हमारे सिंपल से आगे निष्क्रिय से कि ये कोई भी क्रिया नहीं करेगा, मतलब कि इसका किसी के साथ कोई इफेक्ट रिएक्शन नहीं होगा। जैसे हम यहाँ पर एग्जाम्पल देखेंगे एक, जैसे हमने देखा कि हमारे पास आया है ए इंटरसेक्शन ए। अब यहाँ पर मान लेते हैं हमारे पास कोई एलिमेंट है, जैसे एलिमेंट हमारे पास है ए इक्वल टू, हम ए में कोई एलिमेंट मान लेते हैं हमारे पास वन टू थ्री, ये तीन एलिमेंट हैं। अब इसको मानेंगे जैसे हमारे पास ए है, अब ए का ए के साथ ही इंटरसेक्शन होगा, ठीक है। मतलब जब हम इंटरसेक्शन करते हैं तो हमारा क्या होता है, हम दोनों के, जैसे हम इंटरसेक्शन करने वाले हैं यहाँ पर, तो हम देखेंगे हमने यहाँ पर इंटरसेक्शन किया ए और ए, ठीक है। तो हमारे पास दो हैं ए और ए, दोनों को हमने इंटरसेक्शन, वो यूनियन की बात करें यहाँ पर, इंटरसेक्शन नीचे वाला है, तो यूनियन हम कर रहे हैं दोनों का। यूनियन में क्या होगा, इस ए के एलिमेंट इस ए के एलिमेंट दोनों हमारे कंबाइन हो जाएंगे, मतलब टोटल जो एलिमेंट है, तो इसके एलिमेंट कितने हमारे वन टू थ्री हैं, वन, एक्चुअल में इसके जो एलिमेंट है कितने हैं, एक के हमारे एलिमेंट मैं अलग से लिखता हूँ, ये बताऊंगा क्यों, वन टू थ्री तीन एलिमेंट है, और इसके भी एलिमेंट क्या है वन टू थ्री, तो दोनों के कॉमन एलिमेंट तो हम कहाँ पर लिखेंगे वन टू थ्री, ठीक है, इस टाइप से हमारे आ जाएंगे। क्यों, क्योंकि हम जब एक एलिमेंट को यूनियन कर रहे हैं तो यूनियन करने में दोनों के एलिमेंट को ऐड करते हैं। और दूसरी चीज़ जो वैलिड रूल कहता है सेट का, वो ये बोलता है कि कोई भी डुप्लीकेसी अलाउ नहीं होगी। इस वजह से हमारा क्या होगा, तो ए यूनियन ए, तो ए के जो हमारे एलिमेंट हैं वो क्या है वन टू थ्री, और दूसरे के एलिमेंट है वन टू थ्री, तो हमारा फाइनल क्या आ जाएंगे वन टू थ्री, यही आएगा हमारा इसके अकॉर्डिंग भी। तो इसी को हमने बोला that is a. तो ये हमारा प्रूफ होता है फर्स्ट। दूसरा हम बात करते हैं ए इंटरसेक्शन ए, तो ए होगा। अब हमने बात करी कि हमारे पास इंटरसेक्शन क्या है, इंटरसेक्शन हमारा ये है, तो ये इंटरसेक्शन हो, ये होगा मतलब जो दोनों में कॉमन है, हमारे पास ए यही है और दूसरा ए भी हमारे पास यही है, ठीक है, वन टू थ्री, ठीक है। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में वन टू थ्री ही कॉमन है, तो इस वजह से हमारे ए इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, ये दैट इज वन टू थ्री। तो इस वजह से हमारा क्या आ गया, दैट इज ए, ये हमारा आ गया फाइनल आंसर। तो इस टाइप से हम करते हैं इसको, जो हमारे पास इम्पोर्टेंट लॉ आया उसके लिए हम अगला हम देखते हैं। अगला हमारे पास आता है एसोसिएट लॉ। एसोसिएट लॉ तो जो एसोसिएट करता है एक दूसरे को, तो हम यहाँ पे इसको बोलते हैं सहचर्य, सहचर्य नियम। हिंदी में हम इस चीज़ को सहचर्य, जिन्होंने हिंदी से ये सेट थ्योरी वगैरह पढ़ रखी है उन्हें समझ में आ रहा होगा। तो सहचर्य नियम बोलते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर हमारे जो एलिमेंट है एक्चुअल में तीन दे रखे हैं, तो तीन को हम एग्जाम्पल ले ले रहे हैं। हमारे पास ए इक्वल टू हमने कोई एलिमेंट मान लिया, ठीक है, इसको बाद में देखेंगे, पहले हम इस पर आते हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ए यूनियन बी और उसका union C that is equal to A union B, B union C का ए के साथ यूनियन। अब हम पहले देखते हैं कि ए यूनियन बी, तो हमने यहाँ पर मान लो कि एग्जाम्पल बना लिया हमने यहाँ पर एक दो तीन, ठीक है, पेन चेंज कर लें। हमारे पास ये हो गए A that is B that C, हो गए हमारे पास तीनों ए बी सी। अब इसमें ए और बी, ए बी सी में देखते हैं। अब सबसे पहले बोला है ए और बी का यूनियन, ए और बी का यूनियन, तो ए और बी का यूनियन क्या होगा, ये हमारा पार्ट होगा, ये पार्ट होगा हमारा ए यूनियन बी का। तो ये जो पूरा पार्ट होगा ये सब हमारा किसके अंदर आएगा, ए यूनियन बी, ये पार्ट और ये पार्ट पूरा हमारा ए यूनियन बी के अंदर आएगा। ठीक है, मैं यहाँ पर एलिमेंट लिख रहा हूँ, मुझे क्लियर हो जाएगा। तो मैं जैसे मैंने इसमें लिख, लिख लिया एलिमेंट वन, इसमें लिख लिया एलिमेंट टू, यहाँ पे लिख लिया एलिमेंट थ्री, ठीक है, और यहाँ पे लिख लिया एलिमेंट फोर, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर सिक्स और यहाँ पर सेवन। अब क्लियर हो जाएगा इजीली। हम ए यूनियन बी की बात करते हैं तो A union B, A union B कब होगा, जो ए के एलिमेंट हैं। तो ए के एलिमेंट क्या है हमारे, ए के एलिमेंट वन भी है, फोर भी है, सेवन भी है, फाइव भी है। अब बी के एलिमेंट टू भी है, फोर भी है, सेवन भी है और फाइव भी है। अब इन दोनों के एलिमेंट क्या होंगे, जब सी के साथ कंबाइन करेंगे तो क्या होंगे, सी के एलिमेंट भी इसके साथ आ जाएंगे, ये जो हमने बात करी ये एलिमेंट, ठीक है। अब, अब दूसरी चीज़ हम, हमने क्या करा, हम पहले बी और सी के एलिमेंट देख लें, पहले बी और सी को कंबाइन कर लें, फिर ए को कंबाइन कर लें, तो दोनों की बात हमारी एक ही आ रही है, ठीक है। इस वजह से ये दोनों का फॉर्मूला क्या होगा, इक्वल होगा। हम बना के देख लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास ए यूनियन बी है, तो ए के एलिमेंट हमने देख लिए वन फोर सेवन है, यहाँ पर हमने लिख लिया ए के एलिमेंट, यहाँ पे लिख लेते हैं इस साइड, ए के element one four seven and five, हमारे ए के एलिमेंट हो गए। इसी टाइप से हमारे बी के एलिमेंट हो गए टू फोर सिक्स सेवन और अब हमारे सी के एलिमेंट आ गए। सी के एलिमेंट है हमारे थ्री फाइव सिक्स और सेवन ये एलिमेंट हो गए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ए यूनियन बी तो हमारे ए और बी अब ए और बी में क्या हमारे जो एलिमेंट होंगे? वन टू तो ए अगर ए और बी का हम यूनियन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? वन टू अब वन हमारा हो गया टू हमारा हो गया, ठीक है। अब फोर कॉमन है हमारा तो हमने फोर ले लिया। हमारे पास क्या है? फाइव सिक्स सेवन कॉमन है। फाइव सिक्स और सेवन हमारे पास कॉमन है। अब ये इसका इंटरसेक्शन किसके साथ होगा? सी के साथ। इंटरसेक्शन होगा हमारा सी के साथ। तो हम सी के साथ देखते हैं। अब इसका इक्वल क्या होगा? ए ए यूनियन बी। बी और सी के एलिमेंट, बी और सी के एलिमेंट क्या क्या कॉमन है हम देखते हैं। बी के और सी के एलिमेंट, तो बी और सी में आएंगे हमारे, सबसे पहले एलिमेंट आएगा टू, उसके बाद में three, four, six and seven, ये एलिमेंट आ गए। अब यहाँ पर हमें इन एलिमेंट को सी के साथ यूनियन करना है और इन एलिमेंट को हमने यू के साथ यूनियन करना है। तो जब सी के साथ हम यूनियन करेंगे तो थ्री फाइव सिक्स सेवन ये हमारे हैं, थ्री हमारे यहाँ पर नहीं है, फाइव सिक्स सेवन है, मतलब थ्री और ऐड हो जाएगा इसमें। तो हमारे पास क्या आ गया, वन टू थ्री, थ्री और ऐड हो गया, ठीक है, और फोर फाइव सिक्स एंड सेवन ये हमारे पास एलिमेंट हो गए। अब ए के एलिमेंट देख लेते हैं। तो हमारे पास जो ए के एलिमेंट है वो कौन कौन से हैं, वन फोर सेवन फाइव। अब इसमें वन नहीं है तो हमने सबसे पहले वन को लिखा वन, उसके बाद में हमारे पास टू है, उसके बाद में थ्री है, फोर दोनों में कॉमन है, ठीक है, उसके बाद में फाइव है हमारा, और सिक्स सेवन तो इसमें ऑलरेडी है हमारे हैं। इस टाइप से हमने तो हम देखेंगे दोनों क्या है हमारे इक्वल है, तो ये हमारी क्या होती है, हेंस प्रूव, ठीक है। अब हम अब हम अगला देखते हैं, हमारे पास आता है इंटरसेक्शन का। तो इंटरसेक्शन में क्या होगा, इंटरसेक्शन हम देखेंगे कि जो हमारे इन दोनों के पास कॉमन बचेंगे। तो हम सबसे पहले देखते हैं ए और बी का इंटरसेक्शन। ए और बी का इंटरसेक्शन, अब यहाँ पे ए और बी में कौन कौन से कॉमन है हम देखेंगे। वन इसमें नहीं है, नहीं है, ठीक है। फोर इसमें है, इसमें है, ठीक है, हमने फोर को बाहर निकाल लिया, तो हमारा कौन सा आ गया यहाँ पर, यहाँ पर हमने देख लिया फोर हमारे पास आ गया। अब हम दूसरा एलिमेंट देखेंगे यहाँ पर टू, टू इसमें नहीं है, ठीक है। अब देखेंगे सेवन, सेवन इसमें है, सेवन है, ठीक है। अब इसके बाद में जो एलिमेंट बचा वो हमारा बचा सिक्स, सिक्स इसमें नहीं है, फाइव इसमें नहीं है, तो हमारे पास जो कॉमन आ गए वो आ गए हमारे फोर और सेवन। अब इसको सी के साथ इंटरसेक्शन करेंगे, मतलब फोर और सेवन में यहाँ पर कौन सा कॉमन है, यहाँ पर सिर्फ कॉमन है सेवन, ठीक है। तो इसके साथ इंटरसेक्शन करने के बाद में हमें क्या मिलेगा, हमें फाइनल मिलेगा इसका पूरे का आंसर सेवन, ठीक है। इस टाइप से हम बी और यू सी का करेंगे। बी और सी में हमारे क्या कॉमन है, टू कॉमन नहीं है, फोर कॉमन नहीं है, सिक्स कॉमन है और सेवन कॉमन है। तो हमारे इसकी जगह आ जाएगा सिक्स और सेवन आ जाएंगे, और ए के साथ हम देख लेंगे ए में अब कौन सा एलिमेंट है, सेवन है, यहाँ पर भी सेवन आ गया है, यहाँ पर भी सेवन एलिमेंट हो गया। इस वजह से क्या होगी हमारी, that is proof, ठीक है। अब हम अगला जो रूल है वो देखते हैं commutative, commutative law. Commutative law तो हम ऑलरेडी क्रम विनिमय बोलते हैं, क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नियम, तो हम क्रम विनिमय नियम बोलते हैं। तो इसमें क्या है, ए और बी और बी और यू, जैसे हमने बात करी थी कि जो हमारे पास एक कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है जिसमें ऑर्डर्ड पेयर की हमने बात की थी, तो वहाँ पर होता है कि वहाँ पर ये ऑर्डर्ड पेयर की बात है, लेकिन यहाँ पर कोई ऑर्डर का कोई मतलब नहीं है। अगर हम बात कर रहे हैं कि हम हमारे पास एलिमेंट है ए और बी, अब ए और बी को हम इंटरसेक्शन करें या बी या ए को करें, तो बात तो हमारी वही आएगी, दोनों एक ही होंगे। इसी टाइप से अगर हम ए और बी का यूनियन करते हैं, वो इंटरसेक्शन करते हैं ए और बी का, ठीक है, तो हमारा ए और बी का क्या होगा, ये होगा। और अगर हम करें बी और ए का, तब भी हमारा यही होगा, ठीक है। तो इस टाइप से ये दोनों प्रूफ होते हैं। अगला हम देखते हैं distributive लॉ। distributive को हम बोलते हैं वितरण, वितरण का नियम। तो इसमें हम देखते हैं इसमें क्या है हमारे पास, ए तो बी और सी का, ये जो हमारे अलग अलग रूल बता रहा हूँ ये फिक्स रूल हैं, मतलब ये कभी चेंज नहीं होंगे, ये एक, एक तरह से एज ए फार्मूला रहते हैं हमारे पास। तो इसमें हम, इसमें हमारे पास आता है, हम इसका ही बना ले रहे हैं, ए बी एंड सी, हमारे पास तीन हो गए, ए बी सी। अब हम देखते हैं बी और सी, बी और सी का इंटरसेक्शन हमने बना लिया, ए ए है, ये बी है, ये सी। हमारे पास क्या है, बी और सी का इंटरसेक्शन, बी और सी का इंटरसेक्शन क्या होगा हमारा, बी और सी का इंटरसेक्शन होगा that part. अब, अब ये बात क्या कर रहा है, अब ए का यूनियन मतलब इसका इंटरसेक्शन और ए के साथ, तो ए के साथ जब कंबाइन यूनियन होगा तो हमारा क्या पार्ट आ जाएगा, पूरा ये पार्ट हमारा आ जाएगा। इसमें हम देखते हैं दूसरा हमारे पास आता है ए और बी का यूनियन, ए और बी का यूनियन टोटल पार्ट आ गया, और प्लस ए और सी का यूनियन, ए और सी का यूनियन, ठीक है। अब इन दोनों का हम क्या करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे, तो हमें ये भी ऐसे ही देखना पड़ेगा। अब देखते हैं हमने इसमें एलिमेंट को नोट कर दिया है, जो हमारे हम बार बार सेट करने से अच्छा है हम यहाँ पर एलिमेंट लिख देते हैं कोई। तो हमारे पास आ गया, सबसे पहले हम देख रहे हैं बी और सी का इंटरसेक्शन, तो बी और सी, तो बी और सी के इंटरसेक्शन में हमारे क्या आएंगे, हमारे पास ये आ जाएंगे सेवन और फाइव। तो यहाँ पर मैं करली ब्रैकेट नहीं लगा रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ सेवन और फाइव। तो हमारे पास आ जाएंगे यहाँ पर बी और सी का हम क्या करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे, तो सेवन और फाइव हमारे पास दोनों में कॉमन आ जाएंगे। तो इसका भी पार्ट है, इसका भी पार्ट है। अगली चीज़, अगली चीज़ हम देखते हैं। अब ए के साथ इसका यूनियन करेंगे। अब ए के पास कौन कौन से एलिमेंट है हमारे पास, ए के पास वन फोर सेवन सिक्स। अब ए के पास है वन फोर सेवन सिक्स, ये हमारे पास एलिमेंट आ गए। अब इनका क्या होना है, इनका यूनियन होना है। अब इधर देखते हैं ए और बी का यूनियन, ए और बी का यूनियन में ए और बी दोनों के एलिमेंट आ जाएंगे। इसके एलिमेंट क्या है, वन है, फोर है, सेवन है, सिक्स है और टू एंड फाइव, ये हमारे पास आ गए। अब ए और सी का हम देखेंगे, ए और सी का हमारा क्या आ गया, वन है, फोर है, सिक्स है, सेवन है और इसके अलावा हमारा थ्री है एंड फाइव, ये आ गए। अब हम इन दोनों को करेंगे क्या है, यूनियन। अब इनका यूनियन होगा तो हमारे पास सेवन कॉमन है सिर्फ, तो वन फोर फाइव सिक्स सेवन ये आ जाएगा। और इसमें अगर इसका हम यूनियन करेंगे तो हमारे पास वन कॉमन है, यहाँ पे है, ठीक है, वन लिख दिया हमने। फोर यहाँ पर कॉमन है तो फोर हमने यहाँ पर लिख दिया। अगला हमारे पास सिक्स और सेवन दोनों कॉमन है, six and seven, six and seven हो गया। उसके बाद टू हमारे पास कॉमन नहीं है, हमारे पास फाइव कॉमन है, ठीक है। तो हमने देखे one four five six seven, one four five six seven, तो ये हमारा प्रूफ हो गया। तो ये हमारा फाइनली ये हैंस प्रूफ। अगला हम देखते हैं, तो अगला भी हम इसी टाइप से कर लेंगे इसको भी, डिस्ट्रीब्यूटेड को भी। इसके बाद में हम अगला, अगला चलते हैं, हमारे पास नेक्स्ट आता है De Morgan's law. De Morgan's law में जो हमारा रूल यूज होता है that is complement. Complement का यहाँ पर रूल यूज करते हैं डी मॉर्गन लॉ में, तो हम इसमें कॉम्प्लीमेंट में देखते हैं। तो जैसे हमने यहाँ पर डी मॉर्गन लॉ में बात करेंगे कि ए और बी, यहाँ पर हमारे ए और B, A and B, one two three, तीन एलिमेंट हमने दे दिए। और हमारे पास दूसरा क्या बोल रहा है, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट होगा, हमें यूनिवर्स लेना पड़ेगा। मान लिया हमारे पास यूनिवर्स के अंदर तीन, फोर और फाइव, दो और हैं एलिमेंट, फोर और फाइव।
अब हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ए यूनियन बी, ठीक है, ए यूनियन ए और बी का यूनियन और उसका कॉम्प्लीमेंट अगर निकालेंगे हम, ए और बी को हमने यूनियन कर दिया तो क्या हो गया, वन टू थ्री, ठीक है। अब वन टू थ्री यूनियन हमारे पास है तो इनके अलावा मतलब इसे नहीं लेना है, सिर्फ इस एरिया को हमें लेना होगा। तो यहाँ पर जो एलिमेंट बचेंगे हमारे फोर एंड फाइव कॉम्प्लीमेंट है। इसी टाइप से हम ए का कॉम्प्लीमेंट लेते हैं पहले, तो ए का कॉम्प्लीमेंट क्या था, ए के अंदर कौन कौन से मेंबर है, वन और टू एलिमेंट है, तो वन और टू के बाहर कौन कौन से एलिमेंट है, ठीक है, वन और टू के बाहर कौन कौन से एलिमेंट है, तो हमारे कॉमन यही है कि फोर और फाइव तो एलिमेंट है ही, लेकिन थ्री भी इसके अंदर होगा। और अब इनका क्या होगा, अब बी के अंदर देखते हैं तो बी के बाहर कौन सा है, वो वन है, फोर है और फाइव है। अब इन दोनों का जब हमारे पास इंटरसेक्शन होगा तो फोर और फाइव कॉमन आ जाएंगे, फोर और फाइव, तो फाइनल क्या हो गया, four and five, four and five यहाँ पर है, फोर एंड फाइव है, दोनों इक्वल हैं, तो इसका मतलब हैंस प्रूफ। और इसी टाइप से इसका अपोजिट करके हम ऐसे निकाल लेंगे। अगला हमारे पास आता है identity लॉ। identity लॉ मतलब एग्जिस्ट करने के लिए, मतलब एज ए identity दिखाने के लिए हम इसका यूज करते हैं सेट थ्योरी के अंदर। तो मतलब यहाँ पर हम बात करेंगे कि जैसे हमारे पास एक एम्प्टी सेल है, एम्प्टी सेट है और एक हमारे पास ए सेट है। तो एम्प्टी सेट, अब हमें ऑलरेडी एक चीज़ पता है कि empty set is the subset of set A, ठीक है। एम्प्टी सेट तो हमेशा किसी न किसी सेट का सबसेट होता ही है, ठीक है। दो हमने कॉमन सेट सबसेट बताए थे, वो हर सेट के होंगे, एक तो वो खुद एक सेट और दूसरा एम्प्टी सेट वो होगा अपने सेट का सबसेट होगा, अगर हमारे पास सिर्फ हम बात कर रहे हैं सबसेट की। लेकिन अगर हम बात करें प्रॉपर सबसेट की तो क्या होगा, सिर्फ एम्प्टी सेट है जो सब में कॉमन होगा। इसके हम बात करते हैं, यहाँ पर हमारे पास ए है और दूसरे हमारे पास एम्प्टी सेट है, ठीक है। तो एम्प्टी सेट में कुछ है नहीं तो ये भी हमारा इक्वल होगा। इसी टाइप से हम देखते हैं कि ए यूनियन यूनिवर्सल, तो यूनिवर्सल ही होगा क्योंकि यूनिवर्सल के अंदर खुद ए आता है, यूनिवर्सल के अंदर खुद ए आता है, तो दोनों के अंदर जो एलिमेंट हम ऐड करेंगे, ठीक, तो हमारे पास क्या होगा, यूनियन ही होगा, ठीक है। जैसे हम देख लें यहाँ पर हमारे पास ये ए है, ये यूनियन है। देखो ए और यूनियन के अगर एलिमेंट जोड़ेंगे तो क्या होगा, ए के जो एलिमेंट है ऑलरेडी हमारे यूनियन के ही पार्ट आते हैं, ठीक है। Element of set A belong to U, union से बिलोंग करते हैं वो, तो इस वजह से क्या होंगे, इसके पार्ट होंगे। इसी टाइप से हम देखेंगे कि दोनों में कॉमन कौन से हैं, तो कॉमन ए के खुद के जो एलिमेंट है वो और जो यू के एलिमेंट जो यहाँ पर आ रहे हैं ए के, तो वो हमारे कॉमन होंगे, इस वजह से हमारा ए आ जाएगा। अगली चीज हम देखेंगे कि ए के एलिमेंट और एम्प्टी सेट, इन दोनों में कॉमन कौन सा होगा, मतलब इंटरसेक्शन क्या होगा, वो हमारा फाइनल एम्प्टी सेट होता है।
तो ये हमारे पास लॉ ऑफ सेट है। अगला लॉ ऑफ सेट देखते हैं हम। नेक्स्ट आता है हमारे पास कॉम्प्लीमेंट लॉ। तो कॉम्प्लीमेंट लॉ जैसे हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट लॉ जैसे ए हमारे पास है, कॉम्प्लीमेंट लॉ बना लेते हैं हम, कॉम्प्लीमेंट हमारे पास ए है, दैट इज यू, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा। ए का कॉम्प्लीमेंट होगा मतलब ए के बाहर जितना भी, जितने भी हमारे एलिमेंट होंगे जो यू का पार्ट है, मतलब जो यूनिवर्सल सेट का पार्ट के एलिमेंट है, ठीक है। बस ए के एलिमेंट हमको नहीं लेने, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो गए, वो सब यू के पार्ट आ गए। अब यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर ए के पार्ट हो गए, तो ए के पार्ट और यू के पार्ट के जब यूनियन होगा तो यू तो होगा ही। इसी टाइप से हम इसमें देखते हैं कि इसी टाइप से इसको अपोजिट कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा एम्प्टी, मतलब जो दोनों के बीच में कॉमन है, तो ए के बीच में और ए के कॉम्प्लीमेंट के बीच में, ठीक है। ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा कि जो यूनिवर्सल के पार्ट है, तो दोनों में हमारा क्या होगा, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं होगा, दैट इज एम्प्टी। अब यू का अगर कॉम्प्लीमेंट करें, मतलब यू तो खुद सब कुछ मर्ज कर, सब कुछ उसके अंदर में समा रहा है जो यूनिवर्सल सेट है, तो यूनिवर्सल सेट का अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है, यूनिवर्सल सेट का अगर पूरक निकालेंगे, कॉम्प्लीमेंट को पूरक बोलते हैं, <laughs> तो हमारे पास यहाँ पर जो आएगा वो एम्प्टी सेट ही आएगा, ठीक है, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट हम निकालते ही इस टाइप से हैं कि जो यू का पार्ट है लेकिन उस पर्टिकुलर सब सेट का पार्ट नहीं है। तो इसी टाइप से हम इसको उल्टा करेंगे तो हमारे पास जो कुछ नहीं है उसका अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे दैट इज ए यूनिवर्सल। अगला हमारे पास आता है इन्वॉल्यूशनल लॉ, ठीक है। ये हमारा होगा कि अगर इसका ए का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे उसका फिर कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, तो ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, जो यहाँ के मेंबर आ गए हमारे, ठीक है। अब इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, अब इसका जब हम कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, हमारे ये डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये तो हमेशा उसका पार्ट रहेगा यूनिवर्सल का। तो ये था हमारे पास अलग अलग टाइप के algebra of sets या लॉ ऑफ सेट्स हम इस चीज़ को बोलते हैं। ये हमारे पास अलग अलग रूल थे, इन रूल को हमें रटना पड़ेगा या हमें याद करना पड़ेगा। एक्चुअली मैंने समझा दिया है यहाँ पर, और बाकी चीज़ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, समझने वाली चीज़ जो थी हमने समझ ली है। Thank you, thank you everyone.